अगला सवाल माइक नमबर तीन से, वहाँ पर कोई अगर गैर मुस्लिम भाई हैं तो अपना सवाल कर सकते हैं, माइक नमबर तीन से नमस्कार, मेरा नाम हरीपाद विश्वास, मैं बंगल माल्दा गाजल साया हूँ, मैं एक रिट्यार खोजी हूँ और अबी मैं प्राइमर टीचार हूँ हम कही भी देखते हैं कोई भी धरम में बेगुनाओं को कोई कातिल करना, जुलूम करना ये नहीं लिखा लेकिन हम देखते हैं दुनिया में कही भी मुस्लिम हो या हिंदु हो बेगुनाओं को पर जुलूम करते हैं धरम का प्रचार पर, जहां पर देखिए, मुस्लमान जदा है तो हिंदु का उपर, और हिंदु जहां जदा है तो मुस्लमान का उपर तो धर्म क्या है और इस सवार ने अल्ला ने क्यों नहीं एक धर्म क्या और एक धर्म क्या नहीं किया यह मेरा करसे नहीं बहुत अच्छा सवाल है बहुत अच्छा सवाल है कि धर्म के नाम पर गतल हो रहा है जब मुसल्मान मेजॉरिटी में तो हिंदू कतल होता है जह हंदू मेज़ुटी में तो मुस्लमान के खतल होता है ऐसा क्यूम खुदा ने एक धढ़न क्यूं ने बनाआ या बहुत अच्छा सवाल है कुरान में लिखा है सुलिय अलिम्रान में उरत इम्जी क्गन की दिम्रों में अब्लाइ ने एक धर्म बेजा लेकिन वक्त गुजरते हुए लोग इसमें तब्दीली लाए इसलिए खुरान मजीद में लिखे अल्लाइ ने एकी दीन बेजा एकी धर्म बेजा वो है अमन हासिल करना अल्लाइ सुभानाओ ताला के एकामात के मताबिक इसे कहते हैं इसलाम आप चाहर अरभी में बोलो चाहर इंग्लिश में बोलो पीस अक्वाइट बैस सब्मिटिंग अविल टु गॉड़ अज़ाट इस अनली रिलिजिन और अल्ला सुबानाव टाला ने हर दोर में पेगंबर भेजे लेकिन जितने भी पेगंबर आये थे वो सिर्फ अपने वक्त के लिए महदूद थे और अपने लोगों के लिए थे और जबी भी पेगंबर भेजे जबी भी किताब नाजिल हुई लोगों ने किताब को बदला और उसमें तबदील इला है और एक नया मजब पैदा हो गया एक नया दीन पैदा हो गया तो अल्ला ने एक नही किताब भेजी नया पैगंबर भेजा लोगों ने उसके अपर अमल किया फिर चंद साल के बाद दस साल बीस साल पचास साल के बाद उसमें तबदील या है लोग ने अपने फाइदे के लिए उसे बदला और एक नया मदभ पैदा हो गया एक नया धर्म पैदा हो गया इस तरीके से अल्ला ने कई किताबे नाजिल की और हमारे रसूल फर्माते है मुहम्मद सल्लाव सल्म अल्ला ने एक लाग चौबीस जार पैगंबर इस दुन्या में वेजे लेकिन अल्ला सुबानाओ ताला ने आखरी पैगंबर मुहम्मद सल्लाव सल्म और आखरी किताब आखरी वही कुरान मजीद चौदा सो साल पहले भीजी और इसमें अल्ला ताला फर्माते है क्योंके ये आखरी किताब है ये सिर्फ मुसल्मानों के लिए नहीं सिर्फ अर्बों के लिए नहीं भीजी थी बल्के सारी इंसानियत के लिए भीजी थी और क्योंके ये आखरी किताब है ये महदूद नहीं यह च्हाँना नहीं दस साल के LZ साल के लिए जब तक क्यामत आई इगी उस वक तक के ये किताब सही रही रही और क्योंकि मौँ माश्य लाथ लाशल में आखरी पैगंबर थे वो सिर्फ मॉसल्मान या अर्बों के लिए ने भीजे गे थे वो सारी दुनिया के लिए भीजे गे थे तो आज जो भी इंसाने चाए वो हिंदुस्तान में है चाए पाकिस्तान में चाए साथी अरेबिया में चाए यूएसे में चाए इंगलेंड में उसे आखरी पैगाम अल्ला का खुदा का उसके ओपर अमल करना चाहिए वो एकुरान और आखरी पैगंबर मुंबस सल्लाव सल्म पर अमल करना चाहिए फिर आपको अमन मिलेंगी और इंशाला खुन कराबा नहीं रहेंगा मैं मानता हूं आपकी बात कि अकसर आप देखते मेजॉरिटी माइनॉरिटी पर जुर्म करता है मैं आपसे पूछना चाहता हूं भाई साब इस किशन गंज मेजॉरिटी मुस्लिम किये क्या हिंदू किये सर मेरे को तो पता नहीं मैं बंगल साया हूं किशन गंज का ने लेकिन आज सुबा को जब हमारे हिंदू जितने इदारे के प्रेसिडेंट ते चेर्मेंट थे वो कह रहे थे किशन गंज में 65% 65% मुसलमान है और 35% हिंदू है उसके बावजूद इस किशन गंज मिसाल हिंदूस्तान में कि कभी भी हिंदू मुसलिम का राइट नहीं हुआ धरम के नाम पर किसी मुसलमानने कोई हिंदू को ना गतल किया ना हिंदूने मुसलमान को गतल किया एक पॉलिटिशन M了 rugby साब कहरे थे खरली वोटin के टायम पर कभी-कभी होता हिंदू मुसलिम के आंदर को वोट देना उसको छोड़के कभी भी यां दंगे फसाद नहीं हुए तो ये मिसाल है कि मेजॉरिटी में होने के बावजूद आप देखते कितना अमन है और आप खुशने सीब है कि मीडिया ये अमन को खराब नहीं कर रही मीडिया को पता चाढ़ जाएगा मुसल्मान अमन से रहर है तो आपके अमन और शान्ती को अशान्ती में बदल देंगी kg सबसे अच्छी मिधाल कश्मीर कश्मीर में दोको क्या हो रहा है कि मीडिया आप देखेंगे मीडिया इतना उसके पीछे लग गई कि शान्ती को शान्ती में बदल दी तो मैं अल्ला से दुआ करता हूं कि किशन गंज का माहौल अमन रहे आप मीडिया से बचिए आप सई धर्म का पालन कीजिए इंशाल्ला आपको अमन और शान्ती मिलेंगी लेकिन आपके सवाल का जवाब यह है कि अल्ला ने इश हासिल करना इश्वर भगवान अल्ला के जो भी एकामाते उसको अमन में लानी के बाद और हर इंसान अगर यह ढूंडे के सई इश्वर कोन है और उसका कहना क्या है तो इंशाल्ला दुनिया में अमन रहेंगा लेकिन कई लोग नहीं चाहते का दुनिया में अमन रहे इसी के लिए वो देखते हैं इस हमारे हिंदुस्तान में सारी दुनिया में हिंदुस्तान एक ऐसा मुल्क है जा सबसे ज्यादा मधब के नाम पर राइट्स होए दंगे फसाद होए और इसका मैं ब्लेम दालता हूं हिंदुस्तानी नागरिक पे ने हिंदुस्तानी लेकिन हम पे हुकुमत की उनकी पॉलिसी ती डिवाइड एंड रूल हिंदू मुस्लिम को डिवाइड किया और हम पे राज किया अंग्रेश तो चले गए अपनी राज नीती छोड़ गए पीछे इसलिए मैंने एक तक्रीर किया हूँ इस टेररिजम मुस्लिम मोनोपली और कहा जितने भी आप धंगे फसाद देखेंगे दुनिया में जितने भी टेरिस्ट एक्ट डायरेक्ली और इंडायरेक्ली कहीं न कहीं पॉलिडिक्शन का हाथ है चाहे बाबरी मलजद लो चाहे गु वोट बैंग में लोग हमें वोट दे तो सबसे आसान तरीका है कि आपस में लड़ाओ मजब के नाम पर ने तो आम तोर पर मैं समझता हूं हिंदुस्तानी जो नागरिक है हिंदू और मुस्लिम माशाला अपस में अमन चाहते हैं आपस में दूसरे से प्यार करते लेकिन इ इसलिए आप देखते के रैट्स होते हैं अलहम्दुल्ला किशन गंज एक मिसाल है और मैं धरकास करूँगा किशन गंज के पॉल्डिशन से के इस अमन को इन्शाला बरकरार रखे आप भक पे रो आपको वोट मिलेंगा यहां ने मिलेंगा उपर तो सीट मिलेंगी मैं हमेशा पॉल्डिशन से कहता हूँ अब भक पे जमे रो चाया आपको नुकसान हो यहां सीट मिलेंगी उपर तो मिलेंगी यह सीट तो टेंपरेरी है यह सीट आपकी दुनिया की टेंपरेरी है कितने साल जिये हैं आप पचास साथ साल 80 साल कितने साल जिये हैं उपर की तो पर्मिनन Caroline ए यह सीट को छोड़ा आखिए आखिरेंगी और वह हमेश्क आपके साथ रहेंगी Hope to answer the question. all the sins in this world. Make it the perfect place to be in. Why does it have to take so much of time.. like as we all know... there is hell and there is heaven. The people who do good deeds go to heaven... and the people who do bad deeds go to hell. He is testing us,... why does it take God six thousand years to test us?.. the Sarangстow,boy Beyond G slim is so powerful.. that he can come down and clear all the misconceptions. why is it taking 6,000 years or more to test us it's a very good question and Quran says that if Almighty God wanted you could have made everyone as Muslims Quran says in many places that means you could have made everyone believe in Almighty God but the Quran says in Surah Mulq chapter number 67 verse number 2 it's Almighty God has created death and life to test which of is good indeed it's like you telling me that you know we have gone to school after 10 years we appear for board examination SSE board CBSC IGCSE why is the teacher taking test why doesn't teacher pass everyone if teacher passes everyone everyone will admission into medical college and everyone will become doctors and they start killing people rather than curing so in the medical examination you say why is our medical teacher failing us he's failing us to know whether you're worth treating a patient or not so similarly Almighty God has created the human beings and have given the human beings a free will all the other creation of Almighty God don't have free will except the human beings engine have free will the angels have no free will whatever God says they follow 100% but the human being is a superior creation than the angels after Almighty God has given us a free will then if we obey the commandment of God we are superior than the angels if we don't obey his commandments we are inferior to the angels so now Almighty God has given us a free will and before we came in this world Almighty God asked us who would like to become a human being if you don't become a human being you have just passed you may either become mountain they are Muslim tree they are Muslim animals they are Muslims angels they are Muslim Muslim means submitting the will to God all the animals are Muslims all the stars are Muslims all the plants are Muslims all the angels are Muslims now human being is a unique creation it is the best creation of Almighty God so God asked who would like to become a human being the Quran says we human beings were fools who said we want to become human being that means just pass or if you become a human being you may get distinction all of us thought we'll get distinction how many get we come to an afterwards so we have been given the free will and now we are undergoing the test so if Almighty God passes everyone then I will say Almighty God is unjust Almighty God puts everyone in heaven then I will I was such a good man I did not rob I was honest that man robber rapist even he's with me in heaven I will object to Almighty God why did you put this person in heaven so Almighty God the Quran says in Surah Nisa chapter 4 verse number 40 he's never unjust in the least degree so therefore Almighty God is merciful he gives us a chance he forgives us but finally also just so based on this we are undergoing this test this life is a test for the hereafter so we are a unique creation of Almighty God and the purpose of this creation as the Quran says in Surah Dariya chapter 51 verse 56 that Almighty God has created the jinn and the human beings not but to worship him by worshiping him that means obeying his commandments if you obey his commandment we pass in this test otherwise the Quran says if he wanted he could have made all the human beings Muslims very easy